आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास है यहाँ पर Jio Phone Next और अगर आप अपने Jio Phone Next में यहाँ पर Lock Screen Notification की सेटिंग्स करना चाहते हैं, Lock Screen Notifications को बंद करना चाहते हैं या फिर चालू करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स को सबसे पहले ओपन करना है। सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले के नाम से, तो डिस्प्ले पर क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे एडवांस, एडवांस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है और आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉक स्क्रीन। यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट ऑप्शन लॉक स्क्रीन के नाम से है, इस पर आप क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशंस ऑन लॉक स्क्रीन। तो यहाँ पर आपको मिलेगा don't show notification at all एक ऑप्शन, और एक ऑप्शन मिलेगा शो ऑल नोटिफिकेशन कंटेंट। तो यहाँ पर Lock Screen Notification शो करने के लिए यानी कि कंटेंट आपका शो हो जाएगा लॉक स्क्रीन पर मैसेज का, तो आप इसे सेलेक्ट करिए। और अगर आप चाहते हैं कि Lock Screen Notification आपके फ़ोन में ना शो हो तो आप इसे don't show notification at all कर सकते हैं इस टाइप से। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।